और फिर क्या हो गया कि गठबंधन भी हो गया, सीट भी बढ़ गई, साइन भी हो गई, खजुराहो में सीट भी दे दिए।
देखिए, कहा जाता है कि जो पानी से नहाएगा वो सिर्फ लिबास बदल सकता है, लेकिन जो पसीने से नहाएगा वो इतिहास बदल सकता है। आज जो Congress और Samajwadi Party के बीच जो गठबंधन हुआ है इसका सबसे बड़ा उदाहरण आप ये देख सकते हैं कि दूसरे की पीठ पर लद कर बैतरणी पार करने की जो सबसे बड़ी कला है वो Congress ने आज दिखाई है।
जी,
इस गठबंधन में ये साफ है कि Congress जो एक सीट पर UTTAR Pradesh में थी वो अब सत्रह सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है।
हम्म।
और इस बात का भ्रम भी टूट जाता, न पुरखों की विरासत बचती न विचारधारा बचती अगर अलग-अलग चुनाव लड़ते। राहुल गांधी की यात्रा अमेठी और रायबरेली से होकर लखनऊ से होकर गुजर गई। Congress यहां भी चूक गई। अगर वो पहले ये काम निपटा लेती सीटों के बंटवारे का तो उसको अखिलेश यादव का वहां साथ मिलता और एक बड़ी उनको एक फिगर, एक बड़ा संदेश,
हम्म। हाँ, एक पॉलिटिकल माइलेज मिलता है। आपने कहा ऑब्जर्वेशन सही है,
बड़ा मैसेज आता।
हम्म।
ब्रजेश जी, सियासत के उस दौर में जब ज्यादातर नेता जेल, छापा, मुकदमा से डर के राजनीति के उस झंझट से सरलता की राह पकड़ रहे हो, ऐसे में Congress अपने सहयोगियों को अपने साथ न रख पावे तो ये उसकी चूक रही। और अखिलेश यादव ही अब UTTAR Pradesh या पूरे इंडिया गठबंधन में एकमात्र नेता है जो गठबंधन में बचे हैं। बाकी Congress के गठबंधन में कोई नाम बचा नहीं। एक परसेप्शन ये बन रहा था कि राहुल गांधी की यात्रा जिस जिस प्रदेश से गुजर रही है सहयोगी उनका साथ छोड़ते जा रहे हैं। UTTAR Pradesh में भी आकर यही स्थिति बन गई। शायद उस परसेप्शन से बचने के लिए, रोकने के लिए भी Congress को गठबंधन करना पड़ा।
जी।
अखिलेश यादव ने इस गठबंधन को बनाए रखने के लिए एक बड़ी कुर्बानी दी है और इस कुर्बानी को सत्रह सीटों के रूप में आप देख सकते हैं। इसके पहले RLD को भी पैंतीस सीटों पर उन्होंने चुनाव लड़ाया था, तब भी पार्टी के भीतर खाने ये कहा गया कि ज्यादा दे दिया। सबसे बड़ी बात यह है कि JayantChaudhary के जाने के बाद Congress किस दम पे अकेले लड़ती, खाली इसलिए कि मुसलमान उनको वोट करेगा और ये दबाव दिखा के मुसलमान वोट बिखर रहा है, भाजपा जीत जाएगी, Congress ज्यादा वोट ले लेगी, सपा को कम मिलेगा, ये सब दिखाकर चीजें चलती रहीं। लेकिन उनको इस बात का भी अंदाजा था कि अमेठी और रायबरेली में बिना Samajwadi Party के कांग्रेस का कैंडिडेट कैसे जीतेगा। लय तो आज सत्रह सीट लिए हैं अभी भी, लेकिन जीत हार की बात दो ही तीन सीट पे होगी जहां कांग्रेस बेहतर लड़ सकती हो। तो तमाम सारे इक्वेशंस हैं, सवाल हैं, गणित है और समीकरण है। भाई रवि वर्मा को कांग्रेस ने ले लिया, सपा छोड़ के गए, महासचिव थे, और लखीमपुर में उन्हीं के लिए टिकट भी मांगोगे, हमारे नेता भी तोड़ लो, हम आपसे टिकट भी ले लो, तो इतना कोई जो है पार्टी बेवकूफ तो है नहीं। तो उसने तो भाई आज देवरिया दे दिया जो इतनी मजबूत सीट थी Samajwadi Party की, अमरोहा दे दिया। अब एच टी हसन मुरादाबाद में सिटिंग सांसद थे, वो नहीं दे सकती थी। उसी सब चीजों को लेकर तमाम सारे मामले थे जो विरोधाभासी थे।
जी
ब्रजेश जी, राहुल गांधी को सीट बंटवारे पर यात्रा से पहले निर्णय करना चाहिए था, तो इसका उत्साह, इसका मैसेज कुछ और होता। कांग्रेस अपने दौर के हिसाब से अगर डिमांड करती तो यह गठबंधन और बेहतर होता, इतनी आलोचना न चलती जो कल हम लोग गठबंधन के टूटने का ऐलान कर रहे थे और राहुल गांधी अकेले आकर लखनऊ से निकल गए। उनको एक साथ मिलता, लेकिन Akhilesh Yadav ने ऐलान किया था कि वो अमेठी रायबरेली में शामिल होंगे, लेकिन इसी वजह से मामला नहीं बन पाया।
जी। जी वीरेंद्र जी,
अब तो कांग्रेस को खुश होना चाहिए कि कांग्रेस ने एक समझदारी भरा फैसला किया है और मुसलमानों को भी एक इत्मीनान दिया है कि भटकने की जरूरत नहीं है, हम साथ साथ हैं। तो भाजपा के लिए एक कड़ा मुकाबला तैयार हो रहा है। एक चीज और ब्रजेश जी अच्छी हो गई कि अब कांग्रेस के दो वोट राज्यसभा में पक्का हो गए, ये Akhilesh Yadav को मिलेंगे। जो इधर उधर भागते हैं वो भी भरम खत्म हो गया।
जी, हम्म
हाँ, ये अरुण राजभर जरूर कह रहे हैं कि भाई वो चुनाव अच्छा लड़ेंगे, पता नहीं उनकी पार्टी को कितना सीट मिलने वाली है आने वाले वक्त में।
जी वीरेंद्र जी कंक्लूड करें।
वैसे संबंध जोड़ना भी एक कला है, लेकिन संबंध को निभाना एक साधना कही गई है। और जिंदगी में हम कितने सही हैं और कितने गलत हैं, ये सिर्फ दो ही लोग जानते हैं, एक ईश्वर और दूसरा आदमी की अंतरात्मा। और समीकरण यह है कि दोनों ये लोगों को दिखाई नहीं देते, बहुत देर में बातें समझ में आती है। हैरानी आपको इसी पर हो सकती है। सुनिएगा कि हकीकत से रूबरू हो चुके हैं, अब कोई ख्वाब सजाना नहीं है।
जी,
बहुत की है गलतियां पहले, अब उन्हें दोहराना नहीं है। दोस्त बन चाहे दुश्मन, अब किसी से घबराना नहीं है। जो समझे वो ठीक, ना समझे उसे समझाना नहीं है। जो लोग पीछे छूट गए अब किसी को मनाना नहीं है। अब समझ गए वजूद अपना, तो अब खुद आपस में लड़के इसे मिटाना नहीं है।
बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ग्राउंड जीरो से अपने इनपुट, फीडबैक और पॉलिटिकल ऑब्जर्वेशन।